Hello friends, welcome to cooking city. So आज मैं बनाऊँगी Sahjan Ki Sabji, आलू और सब सहजन की सरसों वाली सब्जी। सरसों का मसाला डाल के बनाऊँगी। उसके लिए हमने ये लिया है, ताज़ा है सहजन। अब इसे मैं कट कर रही हूँ। इसको कट करके ना छीलना पड़ता है फ्रेंड्स, बिना छीले नहीं बना सकते हैं, नहीं तो कड़वा लगेगा। इसके छिलके में थोड़ी सी कड़वाहट होती है, इसीलिए इसको अच्छी तरीके से हम छील देंगे। और मैं कट कर रही हूँ इसे, अच्छी तरीके से कट करेंगे। और आलू भी कट करूँगी, इसमें आलू भी डाल के बनाऊँगी आज मैं। देखिए किस तरह से मैं छील रही हूँ, इसी तरीके से सारे सहजन को छील लूँगी, अच्छी तरीके से छील लेंगे। अब मैं सारे सहजन को कट कर ली। मैं ली हूँ आलू, आलू को भी छील के रखी हुई हूँ। अब मैं इसे कट कर लेती हूँ। आलू के पीसेस ज़्यादा बड़े-बड़े नहीं कट करूँगी, छोटे-छोटे ही रखूँगी, क्योंकि फ्राई होने में ही पक जाता है, गल जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा, इसीलिए मीडियम साइज का कट कर रही हूँ। सहजन को भी मैं पानी में डाल दी हूँ और आलू को भी पानी में ही डाल रही हूँ कट करके।
इसमें मैं प्याज नहीं डालूँगी।
लहसुन के मसाले में बनाऊँगी, सरसों और लहसुन के मसाले में बनाऊँगी। सो हमने आलू को कट करके रख लिया। अब मैं मसाला रेडी कर रही हूँ। ये मैं काली मिर्च ली हूँ, थोड़ा सा काली मिर्च लूँगी, जीरा और सरसों, सरसों दाना पीसने के लिए, और ये लहसुन, लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा पड़ता है फ्रेंड्स इसमें। और ये पानी डाल दिया। अब मैं इसे पीस लूँगी। मसाला हमारा बस इतना ही है बस। अब इसमें थोड़ा सा हम मसाला जो डालेंगे वो दिखाएँगे आपको। अब मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ। मैं कढ़ाई में बनाऊँगी इस सब्जी को। चलिए फ्रेंड्स, हम शुरू करते हैं बनाना। ऑयल डाल दिया हमने, ऑलिव ऑयल डाला है। मैं जनरली ऑलिव ऑयल में ही बनाती हूँ सब्जी। और इसमें तड़के के लिए हम मेथी लेंगे, मेथी दाना, जीरा का तड़का नहीं, इसमें मेथी दाना का तड़का अच्छा होता है। सहजन को डाल दिया है। अब इसे फ्राई करेंगे, अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। सरसों वाली सब्जी में मेथी का ही तड़का लगाना चाहिए, जीरा का नहीं। आप लोग कैसे बनाते हैं बताइएगा, हमारे यहाँ तो यही लगाया जाता है, मेथी का ही तड़का। तो अब इसे फ्राई कर रहे हैं हम, थोड़ा सा ये हल्का फ्राई हो जाएगा तब हम डालेंगे इसमें आलू। देखिए थोड़ा सा कलर चेंज हो रहा है, फ्राई होना शुरू हो गया है ये। अब मैं इसमें आलू डालूंगी। आलू डाल के अब अच्छी तरीके से इसे हम फ्राई करेंगे।
देखिए फ्राई हो रहा है। इसको ढक के अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे, क्योंकि फ्राई करने में ही आधी पक जाती हैं सब्ज़ियाँ हमारी। अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे तो पक जाती हैं काफ़ी हद तक। चलाने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था, इसीलिए हमने कढ़ाई से ही घुमा दिया सब्ज़ी को। अब मैं नमक डाल रही हूँ इसमें, नमक नहीं डाली थी अभी, अब डाल रही हूँ। नमक डालने से थोड़ा सा पानी भी छूटता है सब्ज़ी में। उसे कम तेल में अगर सब्ज़ी बना रहे हैं हम, नमक डाल देंगे तो पानी छोड़ेगा, पानी छोड़ेगा तो फ्राई करने में आसानी हो जाती है। सब्ज़ी तो लग रहा है हमारा भूज गया, देख लीजिए आप, कलर चेंज हो गया है। अब मैं इसमें सारे मसाला डालूँगी। उसके लिए जो हमने सरसों का मसाला बना के रेडी रखा था, लहसुन, काली मिर्च, जीरा और सरसों, वो हमने डाल दिया। ये थोड़ा सा पानी उसमें धोल के कटोरे को डाल दिया। ये धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च, बस यही मसाला पड़ेगा इसमें। अब इसे अच्छी तरीके से, हाँ फ्रेंड्स, एक चीज़ को ध्यान रखना होगा, सरसों के मसाला को बहुत ज़्यादा नहीं भूनते हैं, ज़्यादा भूनने से वो कड़वा हो जाता है, इसीलिए देखिए हमारा मसाला भूनने वाला है। अब मैं इसमें डाल दूँगी दो टमाटर हमने कट करके रखा था। सरसों के मसाले वाली सब्जी में टमाटर तो बहुत ही ज़रूरी है, प्याज नहीं टमाटर। अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। देखिए अब हमारा मसाला ये लगभग रेडी हो चुका है। मसाला भून चुका है, मैं पानी डाल रही हूँ इसमें। ग्रेवी वाली सब्जी है इसीलिए हम पानी इसमें थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे। आधी सब्जी तो पक चुकी है, आधी सब्जी पानी में पक जाएगी। ये डाल के हमने ढक दिया, ढक के ही पकाएंगे सब्जी को। फ्रेंड्स आप लोग कैसे बनाते हैं Sahjan Ki Sabji ज़रूर बताइएगा। हम लोग तो ऐसे ही बनाते हैं और अच्छा सूखा भी बनाते हैं, मैं सूखा भी बना के दिखाऊंगी आपको। इसमें मैं ग्रेवी वाला बनाई थी ये वाली सब्जी, क्योंकि मेरे हस्बैंड को चावल के साथ खाना था ये सब्जी, इसीलिए मैं ग्रेवी वाला बनाई थी।
लगभग सब्ज़ी हमारा रेडी हो चुका है, पक चुका है ये। सब्ज़ी हमारा रेडी हो चुका है। अब मैं इसमें कसूरी मेथी डालूँगी फ्रेंड्स, धनिया पत्ता नहीं डालूँगी, कसूरी मेथी ही डालूँगी। और सब्ज़ी हमारा रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। आप लोग सपोर्ट कीजिए और हमारे वीडियो को देखिए। Thank you.